जारखन में अपने स्कूल कई हैं लेकिन आक्सफोर्ट का नाम लेना निश्चुतरूप से सही होगा क्योंकि आक्सफोर्ट पब्लिक गुरूप जो है जिसके दौरा सिख्छा के छेतर में गई आयाम गड़े गए हैं राज के कही जुलो में इसकूल के ब्राँच हैं गड़ाँ में भी ब्राँच खुला लेकिन सबसे बड़ी बात कि ब्राँच खुलते ही कोरोना एक गरहन के रूप में आया बच्चों को पुरी तरह से सिक्षित करने का बीड़ा अक्सफोर्ट ग्रूप ने उठाया है उसी क तहत उसी अभियान के तहत ही गड़ा में ब्रांच खोले गए थे लेकिन अपसोस इस बात का है कि उसी शुरुवात के समय से ही कुरोना आया आज आलम है कि ओनलाइन सिक्षा देनी पड़ रही है अब यहां बात जरूर हम कहना चाहेंगे इसको प्रमंदन का भी कहना है कि सार कह देखास के सक्षाख साभित हो रहे ही लेकिन बच्चे अगर स्कूल में आते कलास में बैटकर पढ़तेस तो अजयादा कारगार होता है प्रिंस्पल मेड़ा हम से बात करेंगे, मैडम इस्कूल जिसमें सुरुवात होई बच्चों को सिक्षित करने का भियान जो है गुरूप का उसी के थाद स्कूल गया सुरुवात की गई थी, कुरोना गरहन की रूप में आया, ओफलाइन सिक्षा देना निच्छ तुरूप स जोरी है, बच्चे जादा सामने से बैठ कर पड़ते हैं, तो जादा अच्छा होता है, ओनलाइन निच्छ तुरूप से अलग बतरा से होता है, बच्चे इंटरेक्ट नहीं कर पाते हैं, क्या? हम बच्चे इंटराउंक्त बिल्कुल नहीं कर पाते हैं हरु हुम लोग डील कर रहे। इस बच्चे से जो अपने घर में बैठ हैं और हम लोग अपने ख्रास्ट्रूम में घर में ड्अ क्लास्रूम प्लीट पकशी हम आप देते हैं अब बच्चे का भी प्रॉब्लम है, स्कूल का भी प्रॉब्लम है, वेदर की चलते से भी प्रॉब्लम है, तो हम लोग 100% बिलकुल नहीं पहुँच पारे है। ज़योरी है कि नेट वर्क कि पर्सानिक कर राषन में नहीं, सिक्षा में भी है। कि प्राइड इससे वालिक सपोर्स ले बहुत अछे थे स्पोर्स नुट एंपा रहे है तो भी लोग करने पारे ठीक से किछ बच्चे पुई पुईट्री कुछ बच्चे एलिक इसन कुछ बच्चे पबिक स्पीकिंग थो हम लो को क्वालिटी स्को इन्हांस कर पारे वो जो तो क्वालिटी जी वह हम लोग बाहर नहीं निकल पा रहें क्योंकि बच्चे घर में और हम लोग स्कूल में अगर बच्चे सामने रहते हैं तो शयद हम लोग उसकर बहुत वर्क करते हैं और बच्चा एक्सलेट बन जादा और भी प्रॉब्लम है कि घर में जो पेरिंस बच्चे स्कूल में आते हैं तो वह कारगर कहीं से भी नहीं है कि बच्चे लोग को जो उन लोग सीख रहे हैं अगर उन लोग अपने हाथ से बनाते हैं जैसे मैंने एक इंटिवी में कहा था कि तेल मी और फोगेट आप बोल रहे हैं और भूल जाते हैं यू आप पढ़ा रहे हो हम याद कर पाए नहीं भी कर पाए पर आप अगर हमको इन्वोल करते हैं वो चीज में तो हम लर्न करते हैं इसलिए बच्चे जब स्कूल आते हैं तो हम लोग उनके साथ बैठके लिकारियों से वो अपने बच्चों को परबते भार में घुमाने ले गए और बच्चों को अपने घर से सुदूर परदेश में भी ले जा रहे हैं बजार घुमा रहे हैं अगर नहीं कहीं ले जा रहे हैं नहीं कहीं ले जा रहे हैं उनको परसानी क्यों हो रहा है तो वह ह स्कूल वाचा भी रहें कि हमारे बच्चे पढ़ें लेकिन ओनलाइन पढ़ा पना निश्ची तुरूप से अभी के वरतमान परिप्यक्ष में बहुत ज्यादा कारगर नहीं हो रहा इसलिक उनको भी जोड़ देनी के जूरा थे कि जल से जल हमारे बच्चे स्कूल में पहुं से हमको लगता है बच्चे लोग को प्रॉफिट ही होगा कहीं भी लॉस नहीं है पैरिंस को भी टीचर्स को भी स्कूल को भी एंड मेंली बच्चे को धन्यबाद मैं हम लोग भी चाहेंगे कि इसकूल जल से जल्द खूले बिल्कुल सही बात है कि आप बच्चों को बजार घुमाने ले जा रहे हैं आप बच्चों को मौल में ले जा रहे हैं आप बच्चों को कहीं सुदूर परदेशों में ले जा रहे हैं वहां आपको डर नहीं है वहां आप खत्रे से पूरी तरह से खुद को बाहर समझ रहे हैं तो फिर इसकूल में आपको किस तरह का खत्रा मसूस हो रहा है यहां पर सरकार को भी सोचने के जूरत है कि सब कुछ खोल चुके अपने बजार खोल चुका मौल खोल चुका और बाहर के सहरों में बड़े बड़े वाहनों चल रहे हैं हमरे यहां भी वाहन चल रहे हैं भीड बजार में सुरू हो गई बच्चे भी निकल र आउनलाइन जब रासन लेने में लोग जाते हैं तो उन्हें परसानी आती है तो निची दुरूप से अब समझ सकते हैं कि नेट्वर्क के परसानी इस आउनलाइन पढ़ाई में भी होती होगी इसलिए जरूरी है कि जल से जल इसकूल में बच्चों के आने करनुमति दी गरवा